हलो खुश्राम देख केती हूँ मेरे ओल फैमिली और फ्रेंज्स को शुक्र जारू अपना किम्ति ताइम निकालके मेरे वीडियो देखने के लिए अच्छे च्छे कॉमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब और शेर करने के लिए बहुत शुक्र जारू आज जो वीडिय बात करेंगे दीआजारह के बारे में सारे इसको डॉक्टिर कहते हैं और मेरे ढस्हाब से इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जहेड़े how a law means इसको कहूं, ये भी बात मुझे कोई इतनी ज्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैं नहीं कहूंगी, कोई इसको टूथपिक कहता है, वो चलता है, वो लगता है टूथपिक की तरह, शायद ये मैं उसको कहलूं, मारीयली उसको कि जिन्दा लाश कहती है, I wish कि वो जिन्दा ला बात करेंगे जहीर के बारे में, वो जो बगोडा जहीर है, मैंने इसलिए कहा कि वो उसने खुदकुशी कर लिये, उसने खुदकुशी तो I wish कि वो कारी ले, कि दूआ जारा की जान चुट जाए, लेकिन वो किसी का बेटा है, मैं ऐसे भी नहीं कह सकती, मैंने अपना है मेरी नजर में, कि उसने जो कोट में आज हाजर नहीं हुआ, आज उसको वहां पे अपियर होना था कोट में तो वह नहीं हुआ, तो उसने अपने पाउं पे खुदी कलहाडी मार ली है, अगर वो अपियर हो जाता और अपनी सफाई पेश करता तो शायद उसके बारे में कोई सोच था लेकिन वह कनून के साथ खिलवाड कर रहा है तो अपने पौओं पर खुद ही कलहाड़ी मार रहा है। इसलिए मैं कहते हूँ कि असने खुदकुशी कर लिया है। वो उसने अपने जो इसके राइट्स थे उसको गिव अप कर लिया है। उसको बागा फिरा था बहुत बड़ी चीज़ बना हुआ था वो खुदब खुदी उन सारी चीज़ों के उसकी खुदकुशी हो गी है। इस नजर से मैंने ये का है कि जहीर ने खुदकुशी कर लिया, खुदकुशी उसने अपनी हरकतों से की है, सच मुछ में उसने खुदकुशी नहीं की, अभी तो उदा करेगी केस काली खतम हो जाए, लेकिन लगता है कि ये बहुत देर तक चलेगा, बाकी रही बात 2000 बेटी क बच्ची की, तो उस दिन उसका मैं इंट्रिव्य देख रही थी, तो उसमें वो बहुत बोर्रिंग थी, पटाक पटाक के मेरी जबान में इसको कहेंगे, तो बहुत गुसा आ रहा था, दिल का रहा था, पास हो तो एक आदी ठोक दें, और कहें के क्यों अपने माबब के ब अपने माबब को जाके करें, अगर वो बहुत समझते हैं कि आपकी शादी बंदे के साथ ही होनी चाहिए, तो जब वक्त आएगा अभी तो आप बहुत चोटे हो, चोदा साल की बच्ची को शादी का क्या मतलब का नहीं पता होता, और शादी शिदा जो जिन्दगी है, वो बहुत मुच्कील हें तो उसको पता हंको जिन्सकों अभी बहुती है , जर्यों समय नहीं को बिया है तो जिल्क दिला कर घर्ड़ी सवसीं से कुरुदीं गज़ुकि को इस में आपको एपके जोएा किन शिक्का कई अज़ती है उनकों कोई इसको सूचता है, को प्र हो कि ड के आप ग्राड माप वरा इंडे दोर आपने माप पुरा बुरा बुड नशे ऐड़ मोट नशे के लावाiva तो और मतलब समझे नहीं हो जाती हैं कि गर आपने नशे किया है तो फिर आप ऐसा करोगे और अगर आपने नशे नहीं किया सारे लोग कहते हैं कि आपको नशे के इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं तो इसलिए आप ऐसे बोलते हो उस दिन को जो आपका इंट्रुविया उसमें आंखे बांदू हुई जा रही हैं पहुई अपयारा कि अबस्षीत कर आंगाए हैं मुझे यह समझ नहीं आती है इससो का फीसार का भी स्व खाई रहाते हैं उट्रुम्ड्रा प। इरता हैं क्या जिंदगी नूडल पीजा भी चलती है मुझे तो पहली बात यह समझ नहीं कि कोई यह बात कैसे कर सकता है चलें, सारे लोग भात कार रहे हैं तो उनको यह समझ नहीं आरी इंजिए नहीं आरी है आप लोगों में तनी जुर्त ही नही है कि आप ऐसे कर सको को के बंद करो सबकुछ, वो इस वक इंट्रव्यू देने के कंडिसन में नहीं है। लेकिन ऐसे सायप सकते हैं एक पैसे क promet inclusiva शाय भोब कहते हैं मुझे मुझे नहीं प junctionalता मैं बहुत बाता हुआ। मैं तक ही अगार बाची को ऐसंगान के माझा把它 टा गए सब कर दिया है पुलीस क्या के एक सुवाल संवाल इस बढ़ है एक या बहुत सारी मेरी फ्रेंड्स है कोई किसी मुल्क से कि इंडियन मुझे पूछी थी यार वो तुम्हारे मुल्क में क्या हो रहा है वो यह सब कुछ वो पुलिस क्या नशा करके सोय हुई है उनको समझ नहीं आ रही कि वो बच्ची जब डिकलियर कर दी गई है ग्यारा जो डॉक्टर्स है उन्होंने डिकलियर कर दिया है कि बच्ची माइनर है जिस दिन उनने डिकलियर किया था विदिन अना आवर एक गहंटे के अंदर अंदर उस बच्ची को बाईयाब करा लेना चाहिए था बाजयाब क्या लवज है कि उस गैंग से या उस फैमिली स इसे गैंग नेहां नहीगन है चले लोग चलो अगर आप गैंग नहीं है तो पुलीस में अतनी जुरत नहीं है। जब डॉक्टरों ने उसको डीकलियर कर दिया है थो माइणर है works by a minor जैं какая चोथी है वह नावालग dieta उसका निकाल नामा है के ku saving आङए .. जो है हर मजब के हिसाब से गुना है जिना है जो वो बची उसके पास अभी तक है और पुलिस जो है मुझे तो लगता है कि दुआ जारा को नशे के टीके नहीं लगाए जा रहे हैं यह पुलिस आफिसर को नशे के टीके लगाए जा रहे हैं यह नशे करके सोय में अभी यह पटे मैने किसी का पड़ा उसमें कादमी भाई भी नजर आ रहे हैं उनके मदर भी दूआ जारा की नजर आ रही है दूआ कि भी उसमें पर उन्हों ने पिल्ट भी नजर हुए कि फुलिस चर्सहित के सा, वाकी प बाकी बाकी फुलिस चर्सहित के सा रही information रहा है आपके पास नहीं आप दे सकते कानून के हिसाब से मैं नहीं जानती लेकिन वहां से तो लेकि किसी responsible person को तो दी जा सकती है ना बची अभी तक वो बची उसके साथ एक चत के नीचे क्यों है ये बहुत बड़ा सवाली अन्शान है और दूसरे मुलकों के लोग भी ये सवाल कर रहे हैं कि अभी तक बची जब उसको डिकलियर किया गया है कि वो चोटी है तो वो अभी तक उस आ पाईजाब नहीं करा सके तो जो जहीर है वो तो लंबा जेल में जाएगा जब जाएगा और वहां पर वो खुदकुशी ही करेगा और उसको करनी भी चाहिए और मुझे लगता है अभी तक उसने कर भी लियो कर दोगी दूएजारों को क्यों कोई मारेगा इसको मरना चाहि कि यहां पाईब ग्राव की इस पूरी फैमली को इनका जमीर मरा हुआए मैं नहीं कहती है उनकी सांसे चले जाएए या जिए जिंदगी से चले जाएए क्योंकि यह जो उनके करीबी रिष्टेदार है उनके लिए बहुत तकलीफ वाला बाइस होगा उसकी मा के लिए बच्ची किसी जिमादार परसन के पास क्यों नहीं है रिस्पॉश्बल परसन के पास बच्ची अभी तक क्यों नहीं है यह बहुत बड़ा स्वालिया निशान है तो दूआ करती हूं हाथ उठा के ख़दा की तरह दौा को नेकी की हदायत करें. क्यों अपने माबाप के साथ रुजी रिजूड करें, अपने माबाप के पास पहुँच जाएं. और यह जो जहीर है क्यों आपने ही बिचाहिए हुए जाल में इसकी फांसी हचाए हुए जाल में आपसदी भी लेगा. मुझे नहीं लगता कि कोई कानून इसका फैसला करेगा ये अपना फैसला खुद ही करेगा मेरा टाइटल भी यही है कि जहीर ने खुदकुशी कर ले तो खुदकुशी उसने नापेश हो के की है अपने राइट्स को उसने गिवाप किया है और इस बच्ची के साथ जो जियाती की है वो उसकी जमीर की खुदकुशी तो बहुत देर पहले की होगी हुए है मेरे कहने कमाता भी है अपना बहुत सारा ख्याल रखें अपने एद्गिदवालों का ख्याल रखें किसी ने ख्याल किया तो तो 2000 आज अपने पेरेंट्स के पास होती है जिर्फ अपनी बच्ची का नहीं दूस्रों की बच्ची का भी इस तरह ख्याल करें एक दूसरे की दुख सुपने शामिल हो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए जहां भी रहें खुश रहें उपर वाला सब करने के बार